हे गाइस गुड मॉनिंग नमस्कार दोस्तों यह सौरभ डॉक कैनल आप सबका अपना चैनल आम यो दोस्त एन यो होस्त सौरभ वर्मा फ्रॉम यूपी वारनसी तो आज हम आपके लिए लेकर आए हैं सेन बनाट का पपी बहुत ही सुन्दर सस्ता टिकाओ लाजवाब क्योंकि हम खुशियां बाड़ते हैं और आगे भी खुशियां बाड़ते हैं इसलिए आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए बेल आइकन को दबा दीजिए ताकि खुश्यों का सिलसला ऐसे ही जारी रहें और मुझे इंस्ट्रेगाम पर फॉलो कीजिए और ठेर सार प्यार दीजे वेल्कमिंगे स्ट्रेगाम चले कोई नहीं आपने गुल्वा मुल्वा को लेकर आए यह देखिए हमारा सुन्दर सा प्यारा सा सेंबनार्ड कपपी है सैंबनार्ड जैसा कि हम सब जानते बड़ी फैमिली है बड़े मिलनसार और खेलना इंको बहुत पसंद हैं तो पचासी केजी नबबे केजी कभी कभी एक एक क्विंटल के हो जाते हैं लाइक 110 केजी 105 केजी तक मैंने अपनी लाइब का सबसे बड़ा और सबसे जाइंट सेंबनार्ड देखा था मलेर कोटला पंजाब में और वहां पे वर्मा साब करके बहुत अच्छे ब्रीड है यह बात है 2015 की तो वर्मा साब किया मैंने 118 केजी का सेंबनार्ड देखा था और वह फर्स टाइम मैंने उतना बड़ा उतना जाइंट सेंबनार्ड देखा था है हम इस पपी पर आते हैं तो यह जो पपी है अभी राइट नौ 35 डेस का है और इसकी डिवार्मिंग हो है यानि कि आक्रामक नहीं होते यह अग्रेसिव नहीं होते और सेंबनार्ड एक ऐसी ब्रीड है जो आपको बच्पन में यानि कि इतने छोटे होने पर भी इतना ही प्यारा लगेगा चार महीने बाद भी उतना ही प्यारा लगेगा और यह चार साल का होने के बाद भी प्य अगर आपको ग्रूमिंग का बहुत ध्यान रखना पड़ेगा इनकी साफ सफाई का ध्यान रखना पड़ेगा टेंप्रेचर आपको मेंटेन करना पड़ेगा क्योंकि यह बरफ के डॉग है इनको हमेशा थंडी जगह पसंद होती है नहीं तो आपको एसी प्रोवाइट करान गर्मियों के दिनों में सेंबनाड को जरूर जरूर से दही देना चाहिए और डेरी प्रोड़क्स का सेवन कराना चाहिए जैसे दही मंठा चाच पनीर छेना यह सारी चीज़े इनके लिए बहुत हेलफुल होती है और दही की तासीर ठंडी होती है तो इसका पेट भी अला मत्रूर लकात में सेंबनाड खे बुखति एक श़ॉटकोड होता है में सेंबनाड जिसको बाल नहीं होते या बहुत चोट मत्रूर थे दूसरा ल जो यह वाला जो अधान है या लॉ आप है इस का पर देखे के का लंबा लंबा है अभी TOP Si Amazon Village और जिसको बहुत ह एक शॉट कोट होता है सिन्मनाट जिसको बाल नहीं होते है या बहुत छोटे बाल होता है दूसरा लॉंग कोट होता है सिन्मनाट जैसे आप यह वाला जो पपी देख यह लॉंग कोट में इसका फर देखे काफी लंबा लंबा है अभी इस पैतिस दिन के पपी इसके लगब अब ने थोड़ा से खेलके खुदको इसने गीला कर लिया है तो अब लिखें, इखाओ, से हलो, हलो वीवर्स, हलो वीवर्स अब ही हमारे पास 6 मेल है और 2 फीमेल है इस लिटर में तो हमारे यहाँ जो मेल की प्राइज है इस पपी की वो है 40,000 रुपीज फीमेल की जो प्राइज है वो है 35,000 रुपीज और अगर आप शॉट कोट में पपीज लेना चाहते हैं तो वो आपको 25 से 30,000 रुपए के इस तरफ यह बच्चे के फादर है बच्चे का पापा है इस नेम इस गबबर और यह बच्चे की मा है हर नेम इस डेजी और गबबर से यह वाला पपीज हमारे पास हुआ और हमारे पास आठ पपीज को बहुत ही सुंदर और बहतरीन लीटर हो रखा है अब इसको आरी नेंद हम इसको जादा परेशान नहीं करेंगे वीडियो को जादा लंबा नहीं करेंगे तब तक आप वीडियो को लास तक देखिए वीडियो को लास तक देखने से आपको बहुत सारी चीजे और पता चलने वाली है और क्या-क्या बाते हम जान सकते हैं से इन बनाट के विशे में देखिए डॉग को इसी भी डॉग को मुखे तर च पोट वन is the giant breed १ैनि की ये सबसे बढ़े वाले जो डॉग होते है वो giant breed की केतेगरी में एते हैं तो giant breed कीxte केटेगरी में कौन-कौनसे डॉग आ राते हैं English Mastiff, Bull Mastiff, French Mastiff, tosae no, Japanese Mastiff, Tiwahatya Mastiff, Bootya, Grey Dann and none other then सें बनाड सें बनाड भी जाइन ब्रीट की काटेगरी में ये काफी बड़े होते हैं और इनको princes बहुत niezादा जघआ की जरूती है तो अगर आपका छोटा सा तो घर हो या एक रूम या दौर मा और आप इसको रखने का सोच रहे हैं, तो आप रख तो सकते हैं, बट he needs proper walk और jogging running आपको proper इनको देनी पड़ेगी, आपको इनको सुपे दुपेर शाम, at least 2-3 बार, आदे-दे घंडे के लिए walk पे ले जाना पड़ेगा, खेलने के लिए ले जाना पड़ेगा, क्योंकि यह अगर आप इनको खाना देंगे और रूम में रखेंगे, तो इस ब्रीड बड़े लिथार्जिक हो जाएगा, यह आलसी हो जाएगा, सिर्फ मोटा होगा, खाएगा, सोएगा, खाएगा, सोएगा, और कुछ भी ने करेगा, तो अगर आपको proper puppy को आप चाते हैं कि puppy active रहे, एडल्ट होने के बाद इसके results बहुत अच्छे हों, यह guarding अच्छी करें, सुन्दर लगे, तो सबसे बड़ी चीज आपको इनको बालों को रेगलोर साफ करने ही जो रहते हैं, डेली आपको डॉग को नहीं नहीं लाना चाहिए, तो आप कभी भी कोई भी बाल वाला डॉग गड़ दोग लेते हैं, हेर वाला या लॉग कोड में डॉग लेते हैं, जैसे रहीं कोडल बालों कोड लेतेे हैं, जैसे इनके बालों को साफ रखिये, बाल वाले डॉग, जब भी पानी पीैंगे उनका यह सब ही जाएगा, पूरी मुस्टेच, पूरी बिएर्ड, पूरा यहां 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 खाना लग जाता है तो तुरंद के तुरंद आप पोच दीगी इससे क्या होगा कि वह स्मेल नहीं करेगा बद्बूनी आएगी वह साफ रहेगा साफ रहेगा तो आपको भी अच्छा लएगा हाईजीन में आपको वीडियो में बहुत मजा आया होगा और आपको इस हमारे नहे चोटे दोस से मिलके बहुत अच्छा लगा होगा अभी दोपहर का टाइम है तो यह सोने के मूड में है तो अभी हम इसको जादा परेशान नहीं करें अधरवाइस ही पपी है बड़ा एक्टिव है यह बहुत खेलता है यह बहुत बदमाशियां करता है और मैं आपको देखा हूं यह रॉट्वाइलर के साथ बहुत भौक भौक के खेलता है और उसको काटने को भी जाता है अलग इसको दिमाग नहीं बहुत चोटा सा पपी ही है तो सेंबनाट बहुत प्यारी ब्रीड दोस्तों अगर आप नॉर्मल ब्रीड नहीं रखना च चाहिए और यह थोड़े से खाने वाले डॉग है लेबराडोर जर्मन शेफर्ट का काम मतलब फंद्रसो दोजार थाईज़ार रुपे महीने पर अप लेबराड जर्मन को पाल सकते हैं सेंबनाट थोड़ा ज्यादा खाता है तो तक्रीबन तक्रीबन एक वयस्क की खर्चे की अगर हम बात करें तो 3500 से 5000-6000 रुपे महीने का खर्च आता है एक बड़े सेंबनाट का और एक बड़े लेबराडूरिया जर्मन शेफर्ट का महीने का खर्च लगवक 2500-3500 रुपे तक आ जाता है बड़े आराम से इस खर्चे में मैंने वैक्सिनेशन आडें ग्रेंज या फिर एननडी या ओरिजिन इन जैसे महंगे फूट्स पर जाएंगे तो ओविसली बात है वो 10,000-12,000 महीने से जादा का खर्चा चला जाता है एक डॉप को पालने में सेंबनाट ब्रीड मुझे इस लिए बहुत जादा पसंद है क्योंकि इनमें एक बड़ी खास बात होती है यह आपको भूलते नहीं मुझे याद है मैंने 2014 में सेंबनाट को सेल किया था रॉबर्ट गंज में और रॉबर्ट गंज में सेल होने के बाद अभी 2019 में मेरी मुल पहचान लिया एकदम एकदम पहचान लिया इवन जिस जगह से वह गया था जिस रूम में से मेरे गया था जिस रूम के पास वह सुसू करता था उसी जगह पर आके उसने सुसू किया और जिस जगह पर अपनी हड़ीयों को छुपाता था छोटे कैल्शियम बोन को उसी सबसे अच्छी चीज यह ब्यूटिफुल डॉग होते हैं, मतलब आप इनको फोटो शूट के लिए यूज कर सकते हो, आप इनको टशन के लिए यूज कर सकते हो, और मेरा ऐसा मानना है कि कोई भी ऐसा व्यक्ति हो जिसको डॉग्स नहीं पसंद हो, उसको एक दिन के लिए कि सेन बनाट के साथ छोड़ दू, बस 24 गंडा, प्यार न हो जाए तो कहना,